हे गाइस, आज मैं आप लोग के साथ हूँ प्राचीन इतिहास की कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तकों के साथ, जिनका इतिहास के क्षेत्र में अमूल्य योगदान रहा है। आज तक की जो भी इतिहास लेखन हुआ, इतिहास के जो फैक्ट्स हम बड़ी बड़ी किताबों में पढ़ते हैं, वो इन्हीं सब बुकों की देन है। तो चलिए बिना समय को गंवाए हुए आज हम अपनी पुस्तकों के रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं कि पुस्तक किस प्रकार के, किस प्रकार के इतिहास के लिए हम इसको किस प्रकार अपने इतिहास अध्ययन में उपयोग कर सकते हैं। सबसे पहली बात इन पुस्तकों की मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन पुस्तकों का मूल्य बहुत ही ज़्यादा कम है। जैसा कि मैंने अपने थंबनेल में भी लिखा है कि इन पुस्तकों का मूल्य सौ रुपये के अंदर है। तो सबसे पहले मैं इन पुस्तकों का और इन पुस्तकों के मूल्य के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ। आज मेरे पास ये तीन पुस्तकें हैं। प्राचीन भारत एक रूपरेखा, दूसरी प्राचीन भारतीय मुद्राएँ डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त, और तीसरी है प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास जिसके लेखक हैं डॉक्टर विशुद्धानंद पाठक। ये तीनों राइटर अपने अपने क्षेत्र में, इतिहास लेखन में, इतिहास के क्षेत्र में इनका जो योगदान है अतुलनीय रहा है। और जो इन पुस्तकों का मूल्य है, अब उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले इस पुस्तक का, डॉक्टर डी एन झा की जो पुस्तक है जिसका मूल्य नब्बे रुपये है, लेकिन मार्केट में हमको ये दस परसेंट के डिस्काउंट के साथ अस्सी रुपये में मिल जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। आज के टाइम पे जिस प्रकार से इतिहास की पुस्तकों का मूल्य बढ़ रहा है, नई नई बुकें आ रही हैं, उनके सामने इस बुक का मूल्य कुछ भी नहीं है, लेकिन इनका, इसका जो कंटेंट है उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। दूसरी पुस्तक है प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास डॉक्टर विशुद्धानंद पाठक। इस पुस्तक का मूल्य मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। इस पुस्तक का मूल्य बहत्तर रुपये है, जो कि मार्केट में आपको साठ रुपये में बड़ी आसानी से मिल जाती है। तीसरी पुस्तक है प्राचीन भारतीय मुद्राएं डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त। इस पुस्तक का मूल्य सौ रुपये है, जो कि मार्केट में आपको नब्बे रुपये में बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। तो यह रही ये तीन पुस्तकें। अब बात करते हैं इनके रिव्यू के बारे में कि इन, इन पुस्तकों को किस प्रकार से हम उपयोग में ला सकते हैं, इसमें क्या खास है और इनको क्यों पढ़ना चाहिए। सबसे पहली पुस्तक की हम बात करना चाहते हैं प्राचीन भारत की। यह पुस्तक बहुत ही ज़्यादा साइज में कम है, लगभग डेढ़ सौ पेज की ये बुक है। और इस बुक में जो सबसे ज़्यादा खास है वो है डॉक्टर डी एन झा का मत, उनके क्या विचार रहे हैं इतिहास को लेकर के, ये इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रही है। और इतिहास के बारे में ये कुछ यूनिक बुक्स में से है एक है। हालांकि इस पुस्तक का नाम ही जैसा लिखा हुआ है प्राचीन भारत एक रूपरेखा, तो यह बहुत ही ज़्यादा छोटी बुक है। इसकी एक बड़ी बुक मैं आपको दिखा देना चाहूँगा, जो इससे आप लोग शायद परिचित भी हों। प्राचीन भारत का इतिहास झा एंड श्रीमाली, जिसको हम बोलते हैं द्विजेंद्र नारायण झा इसके राइटर हैं, जिनको हम शॉर्ट में डी एन झा बोलते हैं। तो यह रही वह पुस्तक। यह पुस्तक उस पुस्तक का बृहद रूप था और चूँकि यह पुस्तक है तो ये इतिहास के क्षेत्र में रूपरेखा जो हमारी बनती है उसको बनाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है इस पुस्तक का। और यह जो पुस्तक है इसकी विषय सूची मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये रहे इसके मैप, वन मिनट, ये रही इसकी विषय सूची। जहाँ तक इसकी विषय सूची का सवाल है, हड़प्पा सभ्यता से लेकर के यह हमको गुप्त युग तक की सभी जानकारियाँ प्रदान करती है। गुप्त युग की जानकारी प्रदान करती है। और इसमें जो सबसे खास बात है वह खास बात यह है इस विषय सूची का कि यह जो हड़प्पा सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता में मानव का उद्भव किस प्रकार हुआ, हड़प्पावासी भारतीय थे कि नहीं थे, कि वह दक्षिणवासी थे, वो कहाँ से आए थे, किस प्रकार आए थे, इस बारे में डॉक्टर डी एन झा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मत इस बुक में दिया गया है। दूसरा जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है वो है उसका अध्याय सात। अध्याय सात में आज तक जो हमारे मस्तिष्क में विचार रहे हैं कि गुप्त युग हमारा स्वर्ण युग है, किस प्रकार वह स्वर्ण युग है, उस धारणा का इस बुक में खंडन किया गया है। इस बुक में बताने का प्रयास किया गया है कि बुक में बताया गया है कि जो गुप्त युग रहा है वह स्वर्ण युग है कि नहीं है, क्या ऐसे युग अतीत में आए कि नहीं आए, क्या अन्य भी ऐसे युग रहे हैं, इस बुक में बताने का बहुत ही अच्छे तरीके से प्रयास किया गया है। तो ये रहा इस बुक का कंटेंट। और, और दूसरी सबसे खास बात इस बुक की ये है कि ये बुक में मैप्स बहुत ज़्यादा यूज़ किए गए हैं। मैप का मतलब तात्पर्य मेरा यह है कि इस पुस्तक में आप देख सकते हैं कि एक्स्ट्रा मैप ऐड किए गए हैं, जिसकी वजह से आपको कोई भी चीज़ समझने में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये रहे भारत के व्यापारिक मार्ग का मैप, जो कि अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इतने कम मूल्य की बुक में ये सब बहुत ही मुश्किल होता है, परंतु इस बुक में यह सब शामिल किया गया। अब बात करते हैं इस पुस्तक की कुछ खामियों की। तो इस बुक की सबसे पहली खामी है कि इस बुक की जो बिल्ड क्वालिटी है या तो बहुत अच्छी है, पेपर क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन जो लिखावट है इस बुक की वो थोड़ी सी निराशाजनक है। तो आपको थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत हो सकती है अगर आपने कभी इतिहास की कोई पुरानी बुक नहीं पढ़ी है तो। लेकिन फिर भी इस बुक में जो कंटेंट है उसको पढ़ने में आपको किसी भी प्रकार की ऐसी दिक्कत नहीं हुई कि आपको अक्षर समझ में ना आए, ना, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप बेशक आपको ये अक्षर समझ में आएंगे, आप इसको काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो यह रहा हमारी पहली पुस्तक का रिव्यू। अब बात करते हैं अपनी दूसरी पुस्तक का, जिसका नाम है प्राचीन भारतीय मुद्राएं, डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त। भारतीय मुद्रा शास्त्र के क्षेत्र में जो प्राचीन भारतीय मुद्राएं हैं या मध्यकालीन मुद्राएं हैं या पूर्व मध्यकालीन मुद्राएं हैं, उसमें परमेश्वरी लाल का जो नाम है वो सबसे आगे लिया जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने History के क्षेत्र में, मुद्रा शास्त्र के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्य किए हैं।
बात करते हैं इस पुस्तक का मूल्य, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सौ रुपये है, मार्केट में नब्बे रुपये का बड़े आसानी से मिल जाती है। ऑनलाइन तो मैंने इसको चेक नहीं किया है, लेकिन ऑनलाइन भी आसानी से हमको उपलब्ध हो जानी चाहिए। अब बात करते हैं ये पुस्तक क्यों ज़रूरी है, इसको क्यों पढ़ना चाहिए। यह पुस्तक इसलिए ज़रूरी है कि जितनी भी हम बड़ी पुस्तकें लेते हैं, चाहे वो पप्पू सिंह प्रजापत हो, सौरभ चौबे हो या अन्य पुस्तकें हों, उन सब पुस्तकों में जो मुद्रा शास्त्र का सब्जेक्ट है या मुद्रा शास्त्र के बारे में जो भी जानकारियाँ हैं, मुद्राओं के बारे में जो भी जानकारियाँ हैं, वो जानकारी हमको बहुत ज़्यादा बिखरी हुई मिलती हैं, या तो इतनी ज़्यादा मिल जाती हैं कि हमको समझ ही नहीं आता, हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उन सब जो जानकारियाँ हैं उनकी मूल ग्रंथ यही सब रहे हैं, अक्सर रहे हैं, उनके आप संदर्भ सूची भी पढ़ेंगे तो इस बुक का नाम जरूर उसमें शामिल रहेगा। यह जो पुस्तक है ये मुद्रा शास्त्र के बारे में, मुद्रा का प्रारंभ किस प्रकार हुआ, इसमें क्या खासियत रही, मुद्रा क्यों हमारी सोने चांदी या तांबे की बनी, उनमें सामाजिक कर्तव्यों का, हमारी सामाजिक स्थितियों का क्या योगदान रहा, आर्थिक दशा का क्या योगदान रहा, ये सब इस पुस्तक में दिया हुआ है। आप देख सकते हैं इस पुस्तक की विषय सूची, सिक्कों का आरंभ, भारत के आदि सिक्के, विदेशी आक्रामकों के सिक्के, कुषाण एवं उनके उत्तराधिकारियों के सिक्के। कुषाण सिक्कों से अक्सर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में कि सबसे पहले सोने का सिक्का किसने जारी किया, उनकी मात्रा क्या थी, उनका वजन क्या था, सोने की मात्रा क्या थी, ये सब इस बुक में बहुत ही अच्छे तरीके से दिया गया है। तो आपको यह बुक जो कि सौ पेज में आती है, ये सौ पेज की बुक है और इस बुक में जितना भी मैटर दिया गया है, आप अगर इसको पढ़ लेते हैं तो किसी भी एग्जाम में मुद्रा शास्त्र से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटने वाला नहीं है। ये रहा इस पुस्तक का रिव्यू। इस पुस्तक की अगर पेपर क्वालिटी की बात करें तो बहुत अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, पढ़ने लिखने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। हालांकि एमए के जो विद्यार्थी होते हैं जिनका एक सब्जेक्ट मुद्रा शास्त्र भी होता है, उसमें मुद्रा शास्त्र की एक और बुक इन्हीं राइटर की आती है जिसका नाम है भारत के पूर्वकालिक सिक्के। भारत के पूर्वकालिक सिक्के जो कि बहुत ही बड़ी बुक है, लेकिन यह बुक भी मुद्रा शास्त्र में इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। लेकिन ये एमए के विद्यार्थियों के लिए है। अगर आप वनडे एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हो मुद्रा शास्त्र के बारे में, क्योंकि बड़ी बुकों में आपको मुद्राओं के बारे पर में पढ़ने में दिक्कत होती है, तो आप इस बुक के साथ जा सकते हैं। बहुत ही प्यारी बुक है, बहुत ही छोटी बुक है, बहुत ही अच्छी बुक है। इसको पढ़ने के बाद मुद्रा शास्त्र से मुझे नहीं लगता कि आपके कोई भी क्वेश्चन बाहर जाने वाले हैं। तो यह रहा प्राचीन भारतीय मुद्राएं डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त बुक का रिव्यू। अब तीसरी जो बुक आती है वो आती है डॉक्टर विशुद्धानंद पाठक की बुक प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास। यह बुक इतिहास के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है, खासकर प्राचीन इतिहास के क्षेत्र में। अक्सर आप इतिहास के क्षेत्र में Periplus of Erythraean Sea book का नाम सुनते हैं। यह बुक में उससे जी भर के सामग्री ली गई है।
ये इस बुक को अगर आप पढ़ते हैं तो पेरिप्लस ऑफ इथेरियन सी की जो बुक है या वो जो बुक है उससे जितने भी क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं आप इस बुक से बड़ी आसानी से क्लियर कर सकते हैं। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि इस बुक में ऐसा क्या खास है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहली बात तो इसका मूल्य बहुत ही कम है, साठ रुपये की बुक आती है, 130 पेज में ये बुक है। दूसरी, इस बुक की जो सबसे खास बात है वो यह है कि यह बुक इतिहास के क्षेत्र में इसकी जो विषय सूची है, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा किस प्रकार से भौगोलिक और पारिस्थितिकी पृष्ठभूमि रही है, अध्ययन के स्रोत रहे हैं, अध्ययन के विदेशी स्रोत रहे हैं, पुरातात्विक पृष्ठभूमि रही है, या ग्राम एवं भूमि की जो अवधारणा रही है, उसके साथ कृषि का विकास जितना भी रहा है, मुद्रा का विकास रहा है, पानी, उपकरण, कृषि, श्रमिक और दुर्भिक्ष, जितना भी ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ये बुक कवर करती है। उत्तरावत, दक्षिणावत, जितने भी रूट्स हैं, मार्ग हैं, उनके बारे में बुक बहुत ही अच्छी जानकारी देती है। अक्सर आप देखते हैं कि एग्जाम्स में चाहे वो नेट जे आर एफ हो, टी जी टी, पी जी टी हो या जो भी एग्जाम, तो उसमें कभी-कभी पूछ लेता है कि कौन सा बंदरगाह भारत की किस दिशा में है, किस जगह के नज़दीक है। तो यह बुक इन सबको बहुत ही अच्छे से डील करती है, आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। यह बुक हमको बताती है कि भूमि अवधारणा में मनु का की क्या विचार रहे, नारद के क्या रहे, याज्ञवल्क्य की क्या रहे, उनके टीकाकारों का क्या योगदान रहा, कर कितना होना चाहिए, किस ग्रंथ के अनुसार कर लगते थे, किस प्रकार लगते थे, दाय भाग, मिताक्षरा, इन सब का जो भी इम्पोर्टेंट रोल है इस बुक में अच्छे तरीके से बताया गया है। पेपर क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही अच्छी है, पढ़ने लिखने में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। हालांकि यह बुक मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जो कि वर्तमान समय में शिक्षा मंत्रालय है, उसके द्वारा प्रकाशित की जाती है। तो इस बुक की सबसे एक दिक्कत की बात ये हो जाती है कि इसकी जो बाइंडिंग है थोड़ी सी कमज़ोर होती है, पेपर निकल के भागने लगते हैं इस बुक से अगर आप इनको मजबूती और सहूलियत से ना पढ़ें तो। लेकिन जो कंटेंट की बात है, इस बुक को पढ़ने में आपको किसी भी प्रकार की निराशा नहीं होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि 123 पेज की ये जो बुक है ये आपको पूरे टाइम बांध कर रखती है। आप इसको पढ़ने के बाद किसी प्रकार से आपको ऊब नहीं लगेगी, बोरियत नहीं महसूस होगी कि अरे यार ये बुक क्या है, कैसे पढ़ें इसको, ऐसा कुछ भी नहीं है। पेज क्वालिटी कम होने की वजह से आपको इतनी आसानी से बुक आप पढ़ डालेंगे, आपको समझ में भी नहीं आएगा। और आपको समझ में बहुत अच्छे तरीके से ये आएगा कि कैसे हमारी साम-, सामाजिक आर्थिक जो ढांचा है वो कैसे आर्थिक चीज़ों पर निर्भर करता है। पाणिनि से लेकर के क्षेमेंद्र तक और जीमूतवाहन तक जितना भी सब कुछ इस ग्रंथ में लिखा गया है, इस बुक में लिखा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेरी राय है कि आप इन तीनों बुक को एक एक बार ज़रूर पढ़ें, ज़्यादा पढ़ने में नहीं, एक हफ्ते में आप इन तीनों बुक को ख़त्म कर देंगे, एक हफ्ते से कम समय में, और आपका जो इतिहास के प्रति जो समझ है, प्राचीन इतिहास के प्रति, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। और इन बुकों को पढ़ने के बाद मुद्रा शास्त्र, आर्थिक इतिहास से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, हालांकि इस बुक की मैं बात नहीं कर रहा, यह बुक एक रूपरेखा के लिए है कि अगर आप इतिहास की स्टार्टिंग करना चाहते हैं तो आपको ये बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए, जैसे आप प्रोफेसर रामशरण शर्मा की बुक पढ़ते हैं। इन दोनों बुक की अगर मैं बात करूं तो इन दोनों बुकों में ये जो बुक है मुद्रा के लिए और दूसरी आर्थिक इतिहास के लिए ये बुक, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती हैं। इन दोनों को पढ़ने के बाद आपका एग्जाम्स में कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है मुद्रा से, प्राचीन भारतीय मुद्राओं से। और आर्थिक इतिहास भारत में अर्थ से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं, ये बुक, दोनों बुक आपस में इसको सॉल्व कर देंगी। तो ये रहा आज की हमारे इन तीनों बुक का रिव्यू। इनसे रिगार्डिंग आपका अगर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये रहा आज का रिव्यू। और इसके अलावा मैं अन्य बुकों का भी रिव्यू करूंगा, जैसा कि यह एक पुस्तक है प्रारंभिक भारत का आर्थिक एवं सामाजिक इतिहास बाई प्रोफेसर रामशरण शर्मा, जो कि अपने आप में एक बहुत ही महान राइटर रहे हैं इंडियन History को लेकर के, और इनका जो योगदान है वो भी अतुलनीय रहा है। लेकिन ये बुक अभी मैंने पूरी पढ़ी नहीं है और बिना पढ़े मैं बुक का रिव्यू कर नहीं सकता, इसलिए मैं इसको पढ़ करके इस बुक का रिव्यू करूंगा। फिलहाल इन तीनों बुकों का रिव्यू समाप्त होता है। मैं इनका मूल्य एक बार आपको फिर से बता देना चाहता हूँ। यह हंड्रेड रुपये प्रिंट रेट है, जो कि नब्बे रुपये मार्केट में मिलती है। इसका सेवेंटी टू रुपये प्रिंट रेट है, जो कि आपको साठ रुपये में मार्केट में मिलती है। और तीसरी ये, जिसका नब्बे रुपये प्रिंट रेट है, जो कि आपके मार्केट में अस्सी रुपये की बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाती है। तो यह रहा आज का हमारा रिव्यू। धन्यवाद।